अस्सलाम वालेकुम, welcome to let's cook with passion. आज मैं आपके साथ गोभी के बहुत ही टेस्टी और हेल्दी पराठे की recipe शेयर करने जा रही हूँ।
इस recipe से आपके पराठे टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बनेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए बनाते हैं अब गोभी के हेल्दी पराठे। इसके लिए हमें दो कप आटा लेना है। यहाँ पर मैंने इसमें एक टीस्पून नमक डालकर इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। जितना पानी ज़रूरत होगा उस हिसाब से डालते हुए इसको गूंधेंगे। पहले इसका थोड़ा टाइट डो बनाएंगे, उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट करते जाएंगे। ऐसा करने से आटा थोड़ा लचीला, उसमें लचक आ जाती है, जो हमें इन पराठों को बनाने के लिए चाहिए।
आटे को तीन से चार मिनट पानी लगा लगा कर ऐसे गूंदेंगे जब तक ये थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए। अब देखिए आटा मेरा लगभग गूंद कर तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा तेल लगा दूंगी ताकि इसमें पपड़ी ना पड़े ऊपर। तेल लगाकर और इसको कपड़े से कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे साइड में। तब तक हम अपनी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। फिलिंग बनाने के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ के फूल गोभी को मीडियम साइज़ के ग्रेटर से ग्रेट कर लिया, एक गाजर को भी ग्रेट कर लिया छील कर। अब इसमें एक इंच के अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके डाला है, तीन हरी मिर्च को बारीक चॉप करके और तीन टेबलस्पून हरी धनिया बारीक काट के वो भी डाल दी है। एक टीस्पून अजवाइन को मैंने क्रश करके इसमें डाल दिया है। अब हम कुछ पाउडर्ड मसाले इसमें डालेंगे। आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून आमचूर पाउडर और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने यहाँ नमक नहीं ऐड किया है क्योंकि नमक डालते ही ये पानी छोड़ देगा, तो नमक हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। अब देखिए अच्छे से सब मिक्स हो गया है और कितना अच्छा लग रहा है फिलिंग देखने में। गाजर डालने से ये बहुत ही हेल्दी हो जाते हैं पराठे। अब देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं, हमारा आटा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसके पेड़ा काट लेते हैं बॉल साइज़ का एक, जितना बड़ा आप चाहें उतना बड़ा आप बना सकते हैं। मैं आज आपको दो तरीके से Gobhi ke parathe बेलने बताऊंगी। एक तो ये है कि आप एक बड़ी लोई बना लें या फिर इतने ही आटे के आप दो पोर्शंस में तोड़ लें और दो लोइयां बना लें छोटी। ये देखिए मैंने यहाँ पर दो छोटी-छोटी लोइयां बना ली हैं। अब लोइयां हमारी रेडी हो गई हैं। अब हम फिलिंग में नमक डालेंगे। मैंने यहाँ एक टीस्पून नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और एक से दो टेबलस्पून इसमें आटा डाल देंगे सूखा हुआ।
जो इसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है, क्योंकि गोभी में भी मॉइस्चर होता है और गाजर में भी, तो थोड़ा सा आटा इसमें सूखा मिला लें, इससे आपके पराठे फटेंगे नहीं, क्योंकि मॉइस्चर रिलीज़ होने से ही पराठे फटने लगते हैं। तो चलिए अब पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए लोई को हम थोड़ा फ्लैट कर लेंगे, उसके बाद हाथों की मदद से इसे हम डिस्क की शेप में बना लेंगे। ऐसे हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए इसके साइड्स को एकदम पतला कर लेंगे और बीच को थोड़ा सा मोटा रखेंगे इस तरह से। ये देखिए बीच में मोटा है ये, और साइड्स बिल्कुल पतले कर लेंगे फैलाते हुए आटे को। अब इसको बीच में थोड़ा सा प्रेस करते हुए ऐसे जगह बनाकर इसमें फिलिंग डाल देंगे। दो से तीन टेबलस्पून मैंने यहाँ फिलिंग इसमें भर दी है। आप थोड़ी कम भी फिल कर सकते हैं इसको। और अब इसको थोड़ा सा हाथों से दबाकर इस तरह से सब तरफ से सील कर देंगे बिल्कुल। आटे को हर तरफ से ऐसे लेकर बिल्कुल यहाँ पर सील करके हल्का सा प्रेस कर दें। अब हमारी लोई बेलने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो इसको हाथों से हम सूखे आटे में पहले थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे साइज़ में, इससे आसानी रहती है बेलने में। अब हम इसको बेलन की हेल्प से बिल्कुल हल्का प्रेशर डालते हुए धीरे धीरे से ऐसे बेल लेंगे। ये देखिए मैंने इसको लो प्रेशर डालते हुए बेल लिया है और अब हमारा पराठा बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम दूसरा तरीका भी देखते हैं किस तरह से बनाना है। पहले एक छोटी लोई को लेकर उसको बेल लेंगे, थोड़ा सा, पूरा नहीं बेलना है, थोड़ा बेल लेंगे। और अब दूसरी लोई लेंगे, उसको भी इसी साइज़ का बेल लेंगे जैसा हमने पहला बेला है, उतनी ही बड़ी हमें बनानी है इसकी भी रोटी टाइप की।
अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दें।
अब इस पे हम फिलिंग लगा देंगे। दो से तीन टेबलस्पून फिलिंग डालकर उसको बराबर बिल्कुल स्प्रेड कर लेंगे, फैला लेंगे। पूरी रोटी पे बराबर फैलना चाहिए, किनारा छोड़ते हुए। अब ये दूसरी रोटी जो हमने बेल कर रखी थी इसको इस पर रख कर और उंगलियों से किनारे इसके दबाकर हम बिल्कुल सील कर देंगे। सभी तरफ से अच्छे से पैक कर दीजिएगा जिसमें ये खुले ना कहीं से भी। और अब थोड़ा सा सूखा आटा डालकर इसको हम बेल लेंगे पराठे की तरह। ये देखिए इस तरह से हल्का सा प्रेशर डालते हुए इसको भी बेल लेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा पराठा भी रेडी है। तो चलिए हम इसको तलते हैं। तवे को मैंने तेज़ आंच पे गर्म कर लिया है। अब इस पर पहला पराठा डाल दिया जो मैंने बेला था।
जब ये थोड़ा सा पक जाएगा पीछे से तो हम इसको पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब इसमें आप तेल या घी कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ एक टीस्पून घी लगाया है। आप चाहें तो इसको तेल में भी तल सकते हैं। अब दूसरी सर तरफ भी लगा देंगे घी इसमें, और थोड़ा सा घी आप साइड में भी डालें ताकि साइड्स में भी अच्छे से पक जाए पराठा। फिलिंग की वजह से थोड़ा सा मोटा रहता है, इसलिए साइड्स में भी थोड़ा घी डालकर इसको पका लें। अब ये देखिए इसमें अच्छे से गोल्डन डॉट्स आ गए हैं। बस हमको ऐसे ही चाहिए। एक तरफ से ये सिक गया है, अब दूसरी तरफ भी इसी तरह से मार्क्स आ जाएं तब तक हमें इसे सेकना है। बहुत ही अच्छा क्रिस्प पराठा तैयार हुआ है। देखिए, ये देखिए बहुत अच्छे डॉट्स बने हैं इसमें। अब हम इसी तरह से दूसरा पराठा जो दूसरी तरह से बेला है उसे भी सेक लेंगे। इसमें भी पलट कर थोड़ा सा घी ऐड कर देंगे। दोनों साइड से इसमें घी लगाकर अच्छे से इसको हमें स्पैचुला से दबा दबा कर सेक लेना है। अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं और आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। ये आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएंगे। ये हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी बहुत होते हैं, क्योंकि गाजर पड़ने से इसमें टेस्ट बढ़ जाता है। आप इसको ग्रीन चटनी, मीठी चटनी, दही या अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.